बीस तारीख को, बीस सितंबर को के के हॉस्पिटल में दुर्गेश चौधरी नाम का एक पेशेंट आया था, उसका उम्र बीस साल है। तो ये बहुत रेस्टलेस था, बहुत गंभीर स्थिति में था। इसकी जब जांचें की गई तो उसमें क्रेटिनिन इसका तेरह आया। नॉर्मल क्रेटिनिन एक होता है, इसका तेरह था। तो इसका जो है तो तुरंत से इसकी, इसको आईवी फ्लूइड दिए गए और इसकी डायलिसिस की गई। इसकी दो डायलिसिस के बाद क्रेटिनिन अराउंड छः आ गया था। छः के बाद इसका जो है पेशाब वेशाब ठीक से आना शुरू हो गया। तो आज इसका क्रेटिनिन तीस तारीख को दस दिन के बाद, ग्यारह दिन के बाद क्रेटिनिन आज वन पॉइंट एट है और हम इसको अच्छी स्थिति में छुट्टी कर रहे हैं। ये लड़का आर्मी की भर्ती देख रहा था, तो उस भर्ती की देखने में अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के चक्कर में इसने कुछ दवाई ली, इंजेक्शन ली, जिसकी वजह से इसकी किडनी फेल हो गई। तब ये बहुत गंभीर स्थिति में हमारे यहाँ रेफ़र किया गया था। ऐसे पेशेंट ज़्यादातर देखे गए हैं कि इनका यूरिन वापस नहीं आता, किडनी काम नहीं करती, इन्हें किडनी ट्रांसप्लांट की भी ज़रूरत पड़ती है। लेकिन इस मरीज़ का किडनी सही हो गया है और ये अपना जो है ठीक होकर घर जा रहा है। इस मरीज़ में के के हॉस्पिटल की पूरी टीम और डॉक्टर अनंत जोशी अनंत जोशी जो नेफ्रोलॉजिस्ट हैं बी एल के में दिल्ली में, उनका बहुत अच्छा योगदान रहा है। देखिए, परफॉर्मेंस जो एनहेंसिंग ड्रग्स होती हैं उनसे परफॉर्मेंस तो बढ़ जाएगी आपकी, लेकिन वो नुकसान बहुत करती हैं, आपके अंगों को नुकसान करती हैं, डैमेज करती हैं और आपकी आगे की ज़िंदगी के लिए सारे अंग ख़राब कर देती हैं। तो ऐसी दवाई नहीं लेनी चाहिए या फिर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही लेनी चाहिए।